स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और पावरफुल साबित होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं ग्रामर का एक और टॉपिक वर्ब के बारे में। जी हाँ, वर्ब के बारे में पढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटा सा जानकारी देना चाहूँ कि चाहे आप क्लास टेंथ के विद्यार्थी हो, चाहे ट्वेल्थ क्लास के विद्यार्थी हो, चाहे फिर किसी भी कंपटीशन की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे विद्यार्थी हो, नो प्रॉब्लम, ये ग्रामर आप सभी मतलब तरह तरह के जो भी तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं ना, सभी के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक साबित होने वाला है, क्योंकि ये किसी भी एग्जाम में इससे रिगार्डिंग एक प्रश्न ऑब्जेक्टिव जरूर रहता है। मैं आपको बता दूं कि क्लास टेंथ एंड ट्वेल्थ वाले विद्यार्थी जो बिहार बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं ना, उनके लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन किसी कंपटीशन लेवल की भी तैयारी कर रहे विद्यार्थी है ना, उसके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये छोटा सा बात था, इंपॉर्टेंट बातें थी, इसलिए मैंने वीडियो को शुरू करने से पहले और इस टॉपिक को शुरू करने से पहले मैंने आपको बताना उचित समझा। तो मैं एक और छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जैसे कि मुझे कहते हुए हंसी आ रही है कि देखिए वीडियो आप लोग देखते ज़रूर हैं, लेकिन अंत में लाइक करके नहीं जाते हैं, अंत में लाइक करने को भूल जाते हैं। तो कृपया करके अभी ही लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए बिना देर के हम लोग इस ग्रामर के नेक्स्ट टॉपिक वर्ब के बारे में बहुत ही एनर्जी के साथ शुरुआत करते हैं और समझते हैं। देखिएगा ये वीडियो कोई बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होने वाला है, बस इसको इत्मीनान से समझना है। देखिए हमारा जो टॉपिक है ना, हम लोग इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव पढ़े थे। आज हम लोग को मतलब parts of speech का एक और कदम हम लोग आगे बढ़ाएंगे, ठीक है ना। जैसे कि वर्ब है और वर्ब के भी टाइप्स होते हैं, वर्ब के टाइप्स होते हैं और ये वर्ब के मात्र दो टाइप्स होते हैं। वर्ब के कितने टाइप्स होते हैं? दो टाइप्स होते हैं, समझिएगा। एक पहला जिसको मेन वर्ब कहिए, चाहे Principal verb कहिए, चाहे Ordinary verb कहिए, चाहे फुल वर्ब्स कहिए, नो प्रॉब्लम। मतलब नो प्रॉब्लम का मतलब था कि कोई दिक्कत नहीं है, समझ रहे हैं ना। देखिए सियारवा वही है, एक भोजपुरी में कहावत है कि सियारवा वही है, बस पोछिया रंगवा लिया है, तो ऐसा थोड़ी ना कि वो सियार दूसरा हो गया, नहीं। तो कुल मिला जुला करके मेन वर्ब कहिए, चाहे प्रिंसिपल, चाहे Ordinary verb कहिए, चाहे फुल वर्ब्स कहिए, it doesn't matter to that, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, एक बाल बराबर भी फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब बात करते हैं कि भाई मेन वर्ब तो हो गया, सेकंड कौन सा टाइप से वर्ब का, तो वो है ऑक्सिलरी कहिए, चाहे हेल्पिंग वर्ब कहिए, चाहे एक और तो नाम लिखना इसमें भूल ही गए, linking verb भी कह सकते हैं। क्या सक, कह सकते हैं? linking verb, linking verbs भी कह सकते हैं। समझ में आ रहा है मेरी बात? अब देखिए जो सेकंड टाइप्स है ना, इसमें भी दो तीन नाम है लेकिन काम एक ही है। ऑक्सिलरी वर्ब कहिए, चाहे हेल्पिंग वर्ब, चाहे लिंकिंग वर्ब, इसका हिंदी हुआ सहायक क्रिया। और जो पहला जो टाइप्स था मेन वर्ब कहिए, प्रिंसिपल, चाहे ऑर्डिनरी, चाहे फुल वर्ब, इसको कहते हैं मुख्य क्रिया। क्या ये बातें दिमाग में बैठ गई? अगर बैठ गई तो हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, समझिएगा। सबसे पहले बात आती है एक सवाल यहाँ पहले बनता है कि क्रिया किसे कहते हैं। क्रिया चाहे वो हेल्पिंग वर्ब हो चाहे मेन वर्ब हो, नो प्रॉब्लम। लेकिन सबसे पहले बात आती है, पहले ये बता क्रिया किसे कहते हैं। क्योंकि आप जब भी कभी किसी के सामने आप वर्ब के बारे में पूरा जो है ना उसके टाइप्स और उसके बारे में बताएंगे ना, तो सबसे पहले आपसे वो सवाल पूछेगा बंदा, अरे यार उतना तुम काहे फड़फड़ा रहा है, सबसे पहले ये बताना कि वर्ब यानी क्रिया किसे कहते हैं। तो आपको जवाब देना होगा कि क्रिया किसी काम का होना क्रिया कहलाता है, किसी भी काम का होना क्रिया कहलाता है। May I have attention please, आप समझिएगा इस बात को मैं क्या कर रहा हूँ। किसी भी काम का होना, देखिए मेरा आंसर जो है ना एक लाइन में होता है लेकिन बहुत बड़ी बात होती है। किसी भी काम का होना, समझ रहे हैं ना, किसी भी काम का होना क्रिया कहलाता है। सपोज मान के चलिए कि मैं आप सभी के बीच पढ़ा रहा हूँ, तो पढ़ाना मेरा एक क्रिया है। मैं दौड़ रहा हूँ ना, दौड़ना एक क्रिया है। मैं समझा रहा हूँ ना, तो समझाना एक क्रिया है। लिख रहा हूँ ना बोर्ड पर, लिखना भी एक क्रिया है। आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं ना, तो देखना भी क्रिया है, और आप मेरे बातों को अगर समझ रहे हैं ना, तो सम, समझना भी एक क्रिया है। आप वीडियो देखने के बाद अगर आप लाइक कर रहे हैं ना, तो लाइक करने का भी एक काम कर रहे हैं, यानी ये भी एक क्रिया ही है। और लाइक करने के बाद ये वीडियो अच्छा लगा तो आप स्टेटस पर भी लगा दिए ना, तो स्टेटस पर लगाना ये भी एक काम कर रहे हैं, ये भी एक क्रिया है। तो कुल मिला जुला करके ये एक मेन वर्ब है और इसका linking verb भी हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन पहला बात ये है ना कि मैंने तो हम बात ही बातों में कह दिया मेन वर्ब है, लेकिन सबसे पहले ये सब क्रिया है, समझिएगा। सबसे पहले ये सब क्या है, क्रिया है। ये सब क्या है, एक काम का होना समझा जा रहा है। मान के चलिए कि दुनिया का कोई भी काम अगर आप कर रहे हो ना, या किसी वस्तु के द्वारा किया जा रहा है या आप खुद कर रहे हो, वो कोई भी काम क्रिया कहलाता है, यानी किसी भी काम का होना क्रिया कहलाता है। अब सुनिएगा, अब बात करते हैं कि ठीक है सर, ये तो बातें समझ में आ गई कि दुनिया का कोई भी काम कर लो, किसी काम का होना क्रिया कहलाता है। क्रिया के दो प्रकार हो गए। अब तो मैं जो कुछ भी करूंगा, कोई भी काम करूंगा या किसी को काम करते हुए देखूंगा, अगर कोई काम बंदा कर रहा है, डिफरेंट डिफरेंट काम कर रहा है, सभी काम क्रिया हो जाएंगे। क्रिया के जो दो प्रकार हैं ना, अब ये सर आप हमको समझा दीजिए, मैं बिल्कुल समझा रहा हूँ, सुनिएगा ध्यान से। Main, principal, ordinary, full verb, मैंने जैसे कहा कि नाम अनेक है, लेकिन दोनों का, तीनों का, चारों का, कितना भी कुछ भी हो, एक दो तीन चार हुआ ना, चार अलग अलग वर्ड मीनिंग है, लेकिन उसका हिंदी में होता है मुख्य क्रिया। सुनिएगा, मेन वर्ब किसे कहते हैं, तो आप जो भी काम को डायरेक्ट वर्ड मीनिंग जो याद करते हैं, जैसे कि गो माने जाना, ईट माने खाना, सॉरी हाँ गो माने जाना, ईट माने खाना, कॉम माने आना, स्लीप माने सोना, अंडरस्टैंड माने समझना, ठीक है ना, स्विम मतलब तैरना, फील माने महसूस करना, थिंक मतलब सोचना, कन्विंस मतलब समझाना, ठीक है ना, वॉच मतलब देखना, सी मतलब देखना, ठीक है ना, अप्लाई मतलब लगाना, ठीक है ना, ऑपरेट मतलब चलाना, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें जो है ना, ये जितना भी मतलब मुख्य रूप से जो भी हम काम करते हैं ना, जो भी मुख्य रूप से, सुनिएगा <laughs> शब्द पर ध्यान दीजिएगा, मुख्य रूप से जो काम कर रहे हैं, मुख्य रूप से आ रही है ना, यानी कि वर्ब के पहले ही जो है ना टाइप को मैं बहुत ही अच्छे अंदाज में आपको जब मैं डिफिनेशन दिया ना, उस बात पर अगर आप ध्यान ध्यान दिए होते ना तो समझ जाते हैं। जो भी काम अगर आप मुख्य रूप से कर रहे हैं ना, तो मुख्य रूप से काम करने वाला मुख्य क्रिया ही कहलाता है। जैसे जाने का काम आप कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, जाने का काम कर रहे हैं तो जाना अपने आप में मुख्य क्रिया हो गया। आना, खाना, पीना, दौड़ना, उठना, सोना, बैठना, जो भी करना, ये सब मेन वर्ब है। समझ में आ रहा है? ये सब क्या है? मुख्य क्रिया है। और मुख्य क्रिया पहचानने का एक बहुत ही शानदार ट्रिक मैं बता रहा हूं, मतलब चाहे आप उसे वर्ब कह सकते हैं चाहे मेन वर्ब कह सकते हैं। देखिए, वर्ब का डायरेक्ट ताल्लुकात उसके अपने बेटे से होता है, main verb, principal verb, ordinary verb, full verb, no problem, ठीक है। यानी कि ये जो वर्ब है ना, ये वर्ब, इसका डायरेक्ट संपर्क इसके पहले बेटे, पहले टाइप के बेटे यानी बड़ा बेटा मेन वर्ब से ताल्लुकात होता है। वर्ब कहिए चाहे मेन वर्ब कहिए, मुख्य क्रिया कहिए चाहे क्रिया कहिए, डायरेक्ट इसका संपर्क अपने, इस क्रिया का डायरेक्ट संपर्क अपने पहला बड़ा बेटा से होता है, मुख्य क्रिया से। और मुख्य क्रिया जाहिर सी बात है मुख्य यानी बड़ा की तरह होता ही है। तो ये जो देखिएगा ना, इसका पहचानने का ट्रिक क्या है मैं बताऊं। देखिए ट्रिक यही है कि हमेशा जो है ना लास्ट में न आएगा, हमेशा क्या आएगा, लास्ट में न आएगा। यानी कि जिस शब्द, अब छोड़ दीजिए कि कौन माने क्रिया को किस तरह पहचानना है, छोड़ दीजिए, पहचानने का यही अचूक तरीका जो मैं बता रहा हूँ ना, बस इसी को दिमाग में फिट कर लीजिए। क्या करना है सुनिएगा, कोई भी दुनिया का शब्द उठा लीजिए, लास्ट में अगर न आ रहा है तो समझ जाइएगा, माने लगभग हम बता रहे हैं लगभग निन्यानवे percent in case of any moment एक परसेंट कोई वर्ड आप उठाकर कह दीजिए सर बताइए ना, आप तो बोले कि कोई भी शब्द के लास्ट में ना आए तो मतलब ये हो जाएगा। अरे मेरे भाई, अब किसी नाम को उठा लो, रोहन, तो सर रोहन वर्ब है क्या? अरे मेरे भाई, इसीलिए तो मैं जानता हूं कि आपके दिमाग में कौन कौन सी क्वेश्चन पनप सकती है, ठीक है ना। तो मैं क्या बोला, किसी नाम को छोड़ो यार, किसी काम का ना, कोई काम हो रहा है ना, उस काम के शब्द में देखना लास्ट में हमेशा न देखने को मिलेगा। और जब भी न देखने को मिलेगा ना तो समझ लेना वो क्रिया है, ठीक है ना। किसी भी सेंटेंस में अगर कोई वर्ब यूज हुआ है और उसके शब्द के लास्ट में न आ रहा है तो समझ लेना वो क्रिया। और निन्यानवे परसेंट ऐसे वर्ड देखने को मिल जाएंगे जिसके जिस शब्द के लास्ट में न देखने को मिले उसे हम लोग मेन वर्ब कहते हैं, अर्थात क्रिया कहते हैं, मुख्य क्रिया कहते हैं, ठीक है। ये बातें आपको समझ में आ गई। अब सपोज मान के चलिए कि जैसे हमको कहना होगा, देखिएगा क्या कहना होगा, समझिएगा। जैसे मैं खाता हूँ, मैं खाता हूँ, तो क्या हो जाएगा भाई, देखिएगा आई सबसे पहले सब्जेक्ट, खाता हूँ ना तो ईट। हालांकि मैं तो इसके बाद टेंस पढ़ाऊंगा ही, पूरा लाइन बाय लाइन से सीक्वेंस से मेरा वीडियो अपलोड होगा, आप लोग देखते जाइए। मैं खाता हूँ ना तो आई ईट, मैं खाता हूँ, तो मैं कौन सा काम कर रहा हूँ, खाने का काम कर रहा हूँ कि नहीं, तो ईट क्या हो गया, वर्ब हो गया। अच्छा मैं सोता हूँ, मैं रात को सोता हूँ, दिन में सोता हूँ, अरे यार मैं जा रहा हूँ सोने, क्या करने जा रहा हूँ भाई, सोने जा रहा हूँ, ठीक है ना। और क्या कर रहा हूँ, जा रहा हूँ, यानी जाने का भी काम कर रहा हूँ, और जाने के बाद मैं सोऊंगा, इसका भी बात मैं कर रहा हूँ, यानी मैं जा रहा हूँ सोने, यानी कि जाना और सोना ये दोनों क्रिया हो रही है, यानी मैं पहले जा रहा हूँ उसके बाद से मैं सोऊंगा, तो सोऊंगा तो ये सोना भी क्या हो जाएगा, एक तरीका का मेन वर्ब हो जाएगा। समझ में आ गई बातें। अंडरस्टैंड मतलब समझना, स्लीप मतलब सोना। जैसे मान के चलिए yes sir I am understanding, हाँ मैं समझ रहा हूँ सर आपकी बातों को, यानी आप मेरे मतलब बातों को अगर समझने का कार्य कर रहे हैं, इसका मतलब कि समझना भी क्या है, मेन वर्ब है। ये बातें समझ में आ गई। अब बात करते हैं एक्सिलरी, हेल्पिंग चाहे लिंकिंग का, ये इन तीनों का मतलब होता है सहायक क्रिया। अब सहायक क्रिया में क्या होता है ना, कभी भी सब्जेक्ट के बगल में ही आकर चिपक जाता है, कभी भी सब्जेक्ट के बगल में ही आकर चिपक जाता है, और सब्जेक्ट के बगल में तो चिपकता ही है, लेकिन ये जो मेन वर्ब है ना, ये मेन वर्ब, ये जो आप मेन वर्ब देख रहे हैं ना, इस मेन वर्ब के पहले और सब्जेक्ट के बाद में, यानी इन दोनों के बीच में आकर के बेचारा खड़ा हो जाता है। और ये खड़ा हो जाता है ना, तो ये वर्ब के लिए भी सहायक होता है और ये सब्जेक्ट के लिए भी सहायक होता है, और वाक्य को एकदम जो है ना पूरा शुद्ध बनाने में कार्य करता है। कुल मिला जुला करके इसका linking verb इसीलिए नाम रखा गया कि ये क्या करता है, लिंक करता है, यानी कि सब्जेक्ट और मेन वर्ब को दोनों को लिंक करने का काम करता है, और ये वाक्य के साथ जो है ना करेक्शन कराता है। जैसे कि सुनिएगा एक्सिलरी, हेल्पिंग, देख रहे हैं ना, इसका नाम ही है सहायक क्रिया, ठीक है ना, सहायता प्रदान करता है। जैसे मान के चलिए मैं खाता हूँ है, खाता हूँ अगर मान के चलिए है तो आई ईट तो कह दिया। अब मैं खा रहा हूँ तो आई ईटे नहीं ना बनाइएगा, आई ईटिंग बनाइएगा, आई ईटिंग। लेकिन आई ईटिंग ये शुद्ध माने सेंटेंस नहीं हुआ, ये शुद्ध वाक्य आपने नहीं बनाया। मैं खा रहा, लेकिन हूँ कहाँ गया, मैं खा रहा हूँ, तो खा रहा हूँ तो जब भी कभी आप टेंस पढ़ेंगे ना तो उसमें आपको स्ट्रक्चर ऑफ the sentence पढ़ने को मिलेगा। Subject plus am is are plus verb अगर आए तो एम is are के बाद आने वाला वर्ब में I N G जुड़ जाता है, प्लस अदरक लहसुन प्याज लगा दो। तो उसके बाद से हम क्या करते हैं, मान के चलिए कि गोइंग तो हो गया, ठीक है ना, या ईटिंग तो हो गया, नो प्रॉब्लम, कुछ भी हो गया, या प्लेइंग हो गया, कुछ भी काम कर रहे हैं, ये सब क्या है, वर्ब है। याद रखिएगा यहाँ पर एम लगा देंगे, आई के साथ हेल्पिंग वर्ब क्या लग गया, एम। अब यहाँ पर जो I am going हुआ ना, तो आई गोइंग चाहते तो हम लिख सकते थे, लेकिन नहीं लिखेंगे, ग्रामर कहता है this is wrong, ये गलत है। क्यों? क्योंकि मैं खाता हूँ ठीक है, I eat, subject plus main verb plus object, ये स्ट्रक्चर ऑफ the sentence है। जब आप टेंस पढ़ेंगे तो क्लियर हो जाएगा। लेकिन होगा ये कि जब मैं खा रहा हूँ तो ये वाक्य का जो है ना मतलब वाक्य बदल रहा है। मैं खाता हूँ और खा रहा हूँ, दोनों में अंतर है। एक है कि मैं खाता हूँ, मैं अपना एक हैबिचुअल प्रैक्टिसेस की बात कर रहा हूँ, यानी मैं खाता हूँ, मैं लिखता हूँ, और मैं कह रहा हूँ कि मैं खा रहा हूँ, यानी कि मैं आपको दिखा रहा हूँ कि देखिए मैं खा रहा हूँ, ठीक है ना। मैं लिख रहा हूँ, यानी कि मैं प्रेजेंट डायरेक्ट दिखा रहा हूँ कि मैं लिख रहा हूँ। तो देखिए दो अलग अलग बातें हो गई, एक मैं खाता हूँ और एक मैं खा रहा हूँ, दोनों वाक्य में अंतर है कि नहीं। जब दोनों वाक्य में अंतर हो सकते हैं तो दोनों स्ट्रक्चर ऑफ the sentence में भी अंतर हो सकते हैं और दोनों की वाक्य अलग अलग तरीके से बन सकते हैं। तो पहला जो वाक्य बना ये क्या बना, पहला सेंटेंस I ईट, और मैं खा रहा हूँ तो आई I am eating, समझ रहे हैं ना। तो I am eating बना, तो ये एम क्या है, एम कहीं ना कहीं से ये एक्सिलरी कहिए, हेल्पिंग कहिए या linking verb कहिए, यही है। तो देखिएगा जब भी कभी सेंटेंस में आपको am is are, was were, has या हैव या हैज बीन या have been दिखाई दे, या हैड या हैड बीन दिखाई दे, या will shall या will shall have या will shall have या will shall have been दिखाई दे, ये सभी क्या है, कहीं ना कहीं से ये सहायक क्रिया है। समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है। अगर आपको किसी भी सेंटेंस में अगर आपसे एग्जाम में पूछ दे कि निम्नलिखित में से कौन जो है एक सहायक क्रिया का उदाहरण है, और am is are was were वगैरह जो भी माने आपको दिख जाए तो समझ लेना कि वही है आपका सहायक क्रिया। ये बातें आपको समझ में आ गई। अब यहाँ पर देखिएगा कि क्या मैंने जो बोला वो सच हुआ कि नहीं, कि कभी भी सब्जेक्ट और मेन वर्ब के बीच में अगर जो माने वर्ड दिखाई दे वही होता है आपका सहायक क्रिया। ये एक ट्रिक है, ये एक लॉजिक है पकड़ने का। एक तरफ सब्जेक्ट रहेगा, सब्जेक्ट तो आप जानते ही हैं, कर्ता को कहते हैं, जैसे I you he she they it, मतलब ये सब क्या है, सब्जेक्ट हो गए। अच्छा, मेन वर्ब तो आप जान ही गए, ये है मुख्य क्रिया के रूप में जो काम कर रहा है, जाना आना खाना, चाहे वो I N G के फॉर्म में हो, चाहे मेन वर्ब मतलब डायरेक्ट मेन वर्ब जिस तरह याद करते हैं उसी के फॉर्म में क्यों ना, मेन वर्ब वन के फॉर्म में हो, चाहे मेन वर्ब टू के फॉर्म में हो, चाहे मेन वर्ब थ्री के फॉर्म में हो, या मेन वर्ब फोर या फाइव, नो प्रॉब्लम यार, किसी भी फॉर्म्स में हो, अगर मेन वर्ब और सब्जेक्ट के बीच में जो वर्ड आ जाए समझ लेना कि वो ऑक्सिलरी, हेल्पिंग या linking verb कहलाएगा, सहायक क्रिया कहलाएगा। ये बातें आपको समझ में आ गई। चलिए अब आगे बढ़ते हैं एक कदम और, और इस वर्ब का ये लास्ट एपिसोड है जिसे समझकर हम लोग अब क्या करेंगे, इस वीडियो का the end करेंगे। सुनिएगा ध्यान से, वीडियो को स्किप नहीं करना है। देखिए एग्जाम जो है ना, एग्जाम में आपसे टेंथ ट्वेल्व में यहाँ से पूछ लेता है कि निम्नलिखित में से कौन एक फुल वर्ब है या मेन वर्ब है या ऑक्सिलरी वर्ब का एक उदाहरण है, ये पूछ लेता है। लेकिन किसी भी एग्जाम में जब आप मान के चलिए कि मैट्रिक इंटर के बाद जब आप किसी कंपटीशन के एग्जाम देते हैं ना, तो यहाँ से क्वेश्चन उठाता है, निम्नलिखित में से कौन transitive या Intransitive verb का एक उदाहरण है, ठीक है ना, और एक सेंटेंस दे देगा और उसी में से पकड़ना होता है कि इसमें से कौन जो है, ठीक है ना, transitive verb कहलाएगा या कौन इसमें से Intransitive verb कहलाएगा। तो देखिए मैं सिखा दे रहा हूँ, वर्ब्स एक transitive होता है और एक Intransitive verb होता है। देखिए transitive वर्ब किसे कहते हैं, तो जो वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट आए, यानी वर्ब के बाद जो भी ऑब्जेक्ट आएगा। देखिए I play cricket, मैं खेलता हूँ, क्या खेलता हूँ भाई, क्रिकेट। मैं तो लूडो भी खेलता हूँ, क्रिकेट भी खेलता हूँ, फुटबॉल भी खेलता हूँ, कुछ भी खेलता हूँ, चेस भी खेलता हूँ। बट जब भी वर्ब के बाद अगर कोई ऑब्जेक्ट आ जाए तो ध्यान रखना कि ये सेंटेंस में आप थोड़ा सा गौर कीजिएगा, सब्जेक्ट, मेन वर्ब और ऑब्जेक्ट। जब भी मेन वर्ब के बाद अगर ऑब्जेक्ट आए तो समझ लेना कि ये जो मेन वर्ब है ना, ये transitive वर्ब कहलाएगा। इस सेंटेंस के लिए ये मेन वर्ब नहीं, ये transitive वर्ब कहलाएगा, यानी यही मेन वर्ब transitive वर्ब कहलाएगा। और आपसे इसी तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, I play the cricket, या मान के चले I play cricket लिख दे, ठीक है ना, या I play football लिख दे, और बोलेगा बताइए इसमें से, ठीक है ना, कौन जो है transitive वर्ब है, तो आपको पिक आउट करना होता है। यानी प्ले जो है ना क्या है, ये एक transitive वर्ब है। यहाँ देखिए I like mango, तो यहाँ पर क्या हुआ, मेन वर्ब के बाद मैं पसंद करता हूँ, तो लाइक क्या है, मेन वर्ब है, और क्या पसंद करता हूँ, मैंगो, ठीक है ना, मैंगो। तो यहाँ पर क्या हो गया, सुनिएगा, जब भी कभी मेन वर्ब के बाद अगर ऑब्जेक्टिव आए तो समझ लेना कि ऑब्जेक्टिव के पहले वाला मेन वर्ब transitive वर्ब कहलाएगा। ये बातें समझ में आ गई। अब सुनिएगा Intransitive वर्ब क्या है, कितना आसान है इसको भी समझना। वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट आएगा ही नहीं, यानी राम गोज, अब देखिए यहाँ पर क्या हो गया, प्रीपोजिशन आ गया, ठीक है ना। अगर ये डायरेक्ट मार्केट आता है तब तो ये क्या हो जाता है, ये transitive हो जाता है, ठीक है ना। इसलिए यहाँ पर हम Intransitive कहेंगे क्योंकि गोज के बाद, ठीक है ना, क्या हुआ, टू आ गया, यानी प्रीपोजिशन आ गया, या मेन वर्ब के बाद कुछ आए ही नहीं। देखिएगा गोज के बाद क्या आया, टू आया, इसलिए टू आने के बाद ये कट गया। टू क्या है, ऑब्जेक्ट थोड़ी ना है, ये एक प्रीपोजिशन है, ऑब्जेक्ट तो मार्केट है ना जी, अदर वर्ड तो मार्केट है, समझ रहे हैं ना। अब सुनिए, स्लीप के बाद तो फुल स्टॉप हो गया, उसके आगे कुछ है ही नहीं, तो she sleeps, वह सोती है। यस I love, हाँ मैं प्यार करता हूँ, ठीक है ना। तो I love के बाद यू थोड़ी ना है, अदर वर्ड कोई थोड़ी ना आ रहा है, ऑब्जेक्ट थोड़ी ना आ रहा है, दूसरा कोई ऑब्जेक्ट थोड़ी ना आ रहा है, नहीं आ रहा है, ऑब्जेक्ट के रूप में कोई दूसरा कोई नहीं आ रहा है। अगर आता कि I love you तो लव क्या हो जाता है, transitive हो जाता है। लेकिन बात आती है कि ये है ही नहीं है। यस I love, मैं प्यार करता हूँ, इससे स्पष्ट भी नहीं हुआ कि मैं किससे प्यार करता हूँ, मम्मी से कि पापा से या किसी लड़की से, कुछ नहीं। तो कुल मिला जुला करके जब भी कभी वर्ब के बाद, सुनिएगा ध्यान से फिर से, वर्ब के बाद कोई ऑब्जेक्ट आ जाए, तुरंत ऑब्जेक्ट आए, तो समझ लेना कि वो transitive वर्ब हो जाएगा। कौन, प्ले, ठीक है ना। लाइक के बाद अगर कोई ऑब्जेक्ट आ जाए, जैसे मैंगो आ गया, या मान के चलिए एप्पल आ गया, ठीक है ना, या कोकोनट आ गया, ठीक है ना, या I like you आ गया, तो समझ लेना कि लाइक क्या हो जाएगा, transitive वर्ब हो जाएगा। लेकिन जब भी कभी मेन वर्ब के बाद कोई ऑब्जेक्ट ना आए, उसका कोई आता पता नहीं हो, ठीक है ना, अगर आए भी तो प्रीपोजिशन आए, तो भी उस हालात में वो क्या हो जाएगा, वर्ब Intransitive verb हो जाएगा। शी के बाद देखिए she sleeps, लेकिन ऑन the bed नहीं है, अगर रहता है, ठीक है ना, तो भी नहीं होता। She sleeps अगर मान के चलिए बेड पर सोती है तो ऑन the bed भी रहता, तो देख रहे हैं ना प्रीपोजिशन आ गया कि नहीं आ गया ना, तो प्रीपोजिशन आ गया, फिर भी नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि स्लीप्स जो है ना ये Intransitive verb है। स्लीप के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आना चाहिए, स्लीप के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट अगर आता तो हम कहते हैं कि यह एक क्या है, transitive verb है। लेकिन स्लीप के बाद डायरेक्ट वर्ब नहीं आया, point should be noted, sleep के बाद डायरेक्ट वर्ब नहीं, सॉरी मैं क्या बोल दिया, स्लीप के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं आया तो समझ लेना कि ये Intransitive है। समझ में आ रहा है? फिर से ध्यान से सुनिए, transitive verb किसे कहते हैं? अगर कभी भी, ठीक है ना, वर्ब के बाद, ठीक है ना, वर्ब के बाद अगर ऑब्जेक्ट आ जाए, ठीक है ना, ऑब्जेक्टिव वर्ड आ जाए, तो समझ लेना कि वो वर्ब, ये प्ले, ये लाइक, या जो भी वर्ब के बाद अगर मेन वर्ब के बाद कोई ऑब्जेक्ट आ रहा है, ऑब्जेक्टिव वर्ड आ रहा है, तो तुरंत मेन वर्ब के बाद आए जाने वाले जितने भी ऑब्जेक्टिव वर्ड हैं तो उस ऑब्जेक्टिव वर्ड के पहले मेन वर्ब क्या कहलाएगा, transitive verb कहलाएगा। लेकिन जब भी कभी, ठीक है ना, मेन वर्ब के बाद, ठीक है ना, कोई ऑब्जेक्टिव वर्ड ना आए, अगर आए भी तो प्रीपोजिशन वर्ड लेकर के आए, तो उस हालात में वो वर्ब क्या कहला जाएगा, Intransitive verb. तो I hope कि ये बहुत ही अच्छे ढंग से जो वर्ब की टाइप्स मैंने आपको पढ़ाने और आपके दिमाग में फिट करने की कोशिश किया, आपके दिमाग में फिट हो गया होगा, बहुत ही अच्छे ढंग से आप समझ गए होंगे। तो क्यों ना वीडियो को लाइक करके जाइए और दोस्तों में शेयर करके जाइए, ताकि हमें भी काफ़ी जो है ना मेरा कॉन्फिडेंस लेवल हाई हो, मुझे बनाने की और जो है ना अंदर से जो है ना जुनून जगे, ताकि हम फिर नेक्स्ट वीडियो तुरंत ही मतलब शीघ्र ही जल्दी आप सभी के बीच लेकर के आ जाऊं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।